उदाइपुर में मोलाल सुकाड़या विशु इजले के कुलपती के ड्राइवर के साथ अस्ट्रील वीडियो कॉल के बाद अवेद वसूली का बड़ा मामला सामने आया है इस मामले में गिरो के लोगों ने सिर्फ वाटसेप पर ही कॉल नहीं किया बलकि दो बदमाश पीडित से मिलकर भी गए है माना जा रहा है कि आरोपी पीडित को पहले से जानते होंगे क्योंकि जो बाते बदमाशों ने पीडित से की उससे लग रहा है कि या तो किसी ने रेकी की है या कोई जानकार ही इने फसाना चाहता है पीडित मनोर मेनारिया ने बताया कि बुधवार रात वे ओफिस वर्प से बासवाड़ा गए थे जहां रिलाइंस पेट्रोल पॉम्प से पहले जैसे ही बस से उतरे तो पीछे से दो यूवक आए और उन्हें उनके परिवार के लोगों के बारे में बताने लगे आरोपियों ने कहा कि हमें पता है आप महनलाल सुकाड़या विश्विद्यालय में नोकरी करते हो और आपके घर में एक पोता और पोती भी है यह सुनकर उन्हें लगा कि वह लोग कोई परिचीती है बाद में बदमाशों ने कहा कि कुछ देर बाद तुम्हारे पास एक वीडियो कोल आएगा और उसमें आगे से जो भी कहें वैसा ही करना अगर ज़्यादा होश्यारी लगाई तो तुम्हारे पोते को मौत के घाट उतार दिया जाएगा यह कहकर बदमाश वहाँ से भाग गए कुछ देर बाद मनोर में नारिया होटल पहुचे और सोने की तयारी में थे कि उनके मोबाइल पर एक अंजान नमबर से वीडियो कोल आया उन्होंने जैसे ही कॉल उठाया तो सामने से नग नवस्था में एक लड़की दिखाई दी और उसने भी कहा कि आपको पता है ना क्या करना है बस स्टॉपर बदमाश जैसा कहकर गए थे वही पीडित मनोर के साथ हो रहा था कुछ देर बाद वाटसेब कॉल पर यूवती ने इन्हें भी वस्तर उतारने के लिए कहा लेकिन इन्होंने अपने कपडे नहीं उतारे इस दोरान वाटसेब कॉल पर निर्वस्तर यूवती ने इनका भी वीडियो बना लिया थोड़ी देर बाद यूती ने फिर से फोन किया और वीडियो वायरल करने की धमकी देते हुए एक लाग रुपे की डिमांड की मनोहर मेनारिया ने लड़की को साफ के गया कि उनके पास पैसे नहीं है अगले दिन सुबह जब मनोहर कुलपती को लेकर उदैपूर की ओर आ रहे थे तबी रास्ते में एक कॉल ओर आया और उसने खुद को दिल्ली में क्राइम ब्रांच का कोई अधिकारी बताया और मनोहर से वीडियो अपलोड करने की स्विक्रती मांगने लगा इनके मना करने पर उसने कहा कि अगर वीडियो रोकना है तो 33,000 रुपे लगेंगे मनोहर ने पैसा देने से मना कर दिया बाद में बतमाश मात्र 5,000 रुपे मांगने लगे इस दोरान पीडियत मनोहर प्रताप नगर थाने पहुँच गए और शिकायत दर्च करानी चाही लेकिन थाने में तेनात फुलिस कर्मियों ने रिपोर्ट दर्च करने से मना कर दिया बाद में उन्होंने हीरन मगरी थाने पहुचकर अपनी रिपोर्ट दर्ज करवाई है पीडित मनोर का कहना है कि उनका न तो किसी लड़की से कोई अवेद संबंध है और ना ही वाटसेप पर कोल करने वाले इस गिरोह से संपर्क में है ऐसे में बासवाडा में मिले बदमाश कोन थे जो उस गिरोह से जुड़े हैं और इनके परिवार के बारे में इतना जानते थे इस बारे में पुलिस को भी चांच करनी चाहिए इससे एक बड़े गिरोह का परदाफाश हो सकता है उन्हों ने आकर मुझे बोला कि आपका नाम यह है और आप वहां से आ रहे हैं और आप भी वहां से रिटायर हो चुके हैं हमें सब मालूम है और आपके परिवार में आपका पोता एक दोईता एक दोईती है और आपका पुरा परिवार है और आप अच्छे गर से हैं तो हमें आपसे यह उमीद रहेगी कि आपके पास एक झाल आएगा, उसमें हम जो कहते हैं, तुम्हें करना है, अपनी तरप से कोई अलग से उशार इम्ट लगा ना नहीं, तो तुम्हारा परिवार में से पूते को कुछ नहीं करना अभी तुम जाना जाहिए तुम्हारा कोल रोगा है रुटेंगा थे लेंड़मार्क करके होटल है वहां पर में रुका तुरन्त उसके बाद में मेरे पास कोल आया तो कोल जैसे मैं कि मेरे जो उतारने लिए बोला तो मेंने बनियान और पहेंगे मैं सो रहा था तो मैंने कुछ भी वस्तना ने के लिए उसको मना कर दिया नहीं मैं नहीं उतरोंगा आपका हम एक वीडियो बना दिया है अच्छा सबक्राइब करने जा रहे हैं धर 15 मेंट के अंदर एक लाक र निकले रस्ते में खिरार के वहाँ पर एक किसी राम कुमार पांडे करके कोई ACP के बोल रहा हूं दिल्ली से और मैं साइबर सेल में आपका एक वीडियो आया हो उसको वाइरल करने के लिए कहा गया है तो क्या उसको वाइरल कर दूगे आपके परमीशन चाहिए तो मैंने का म वीडियो को वो डिलीट करके आपको फाइल भेजते हैं उस फाइल को मुझे भीजिए तो मुझे मुझे करने के लिए आपके 33,000 कुछ पैसा भील बन रहा है कि अब तो वह कर दीजिए मैंने उनको का महें पास 33,000 रुपे नहीं है और आपको डिलिट करना है तो मत पांचार आसी रुपी आपकर दीजिए तो मैंने का जितने में परताव नगर थाने पहुंच चुका था तो वहां जाके मैंने परताव नगर थाने में संपर किया उनको सारी गटना बताई तो वहां मुझे कहा गया कि आपको कोई टेंचन लडिया जरूत नहीं ही यह सार फै कीजिएगा क्योंकि मुझे दबाव में लेके में आप तो यह पताओ कि आप थाने गए